हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi Redmi 13C phone में आप लोग नंबर्स को कैसे ब्लॉक कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 13c phone है और इस फ़ोन में आप लोगों को नंबर्स को ब्लॉक करना है, मतलब यहाँ पर जो है कोई नंबर जो है आपको बार बार कॉल करके आपको डिस्टर्ब कर रहा है गाइस, यहाँ पर बार बार वो मिस कॉल कर रहा है या बार बार कॉल कर रहा है आपको, और उस नंबर को आपको ब्लॉक कर देना है। ठीक है, बहुत सारे फ़ोनों में ऐसा होते हैं गाइस, बार बार ऑफिस का ही फ़ोन हो या किसी भी नंबर का कॉल हो, आपको बार बार कॉल कर रहे हैं, डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो उसको ब्लॉक कैसे करेंगे, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर्स को ब्लॉक करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, जिससे आप लोग कॉल वगैरह करते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो रीसेंट का ऑप्शन है, जिसमें मिस कॉल वगैरह या आपने जिसको कॉल किया है वो देखने को मिलता है, उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर नंबर शो हो जाएंगे। तो जो भी नंबर ब्लॉक करना है उसका जो नंबर है उसके साइड में एक एरो का ऑप्शन होगा, तो इस एरो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एकदम नीचे देख सकते हैं एक ब्लॉक का भी ऑप्शन है, तो इस ब्लॉक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते जो नंबर है वो ब्लॉक हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये रहा रिसेंट कॉल का, मिस कॉल का नंबर ब्लॉक कैसे करें। उसके बाद अगर आप लोगों को कॉन्टैक्ट्स नंबर को ब्लॉक करना है, सेव किए हुए नंबर्स को, उसको कैसे करेंगे ये भी बता देता हूँ। सिंपली कॉन्टैक्ट्स में जाना है, नंबर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर ब्लॉक का ऑप्शन मिलेगा, ब्लॉक पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। ऐसा करते ही ब्लॉक हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Redmi 13C phone में नंबर्स को ब्लॉक कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।